हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है आज की इस वीडियो में। तो आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक बहुत ही खूबसूरत और ब्यूटीफुल Palazzo Pant डिज़ाइन। आप इस डिज़ाइन को अपनी स्लीव पे भी बना सकते हैं। एकदम नया डिज़ाइन है, बहुत ही खूबसूरत है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। डिज़ाइन की कटिंग करने के लिए मैंने ये बुकरम ली है। इसकी लंबाई मैंने 10 इंच रखी है और इसकी चौड़ाई मैंने 12 इंच ली है। चौड़ाई में से ऐसे फोल्ड करेंगे और नीचे की तरफ हम इस पर साढ़े चार इंच पे एक निशान लगाएँगे और दूसरा निशान हम साढ़े पाँच इंच पे लगाएँगे। अब हम ऊपर की तरफ एक निशान साढ़े आठ इंच पे लगाएँगे, दूसरा साढ़े नौ इंच पे लगाएँगे और फिर ऐसे हम इन निशानों को आपस में मिला देंगे। अब हम दूसरे वाले निशान को ऐसे मिला देंगे और अब हम इसकी कटिंग करेंगे। पहले बाहर वाली मार्किंग पे से कटिंग करेंगे और अब यहाँ से कटिंग करेंगे। तो ये हमने कटिंग कर ली है। अब हमने अपने प्लाजो में से एक्स्ट्रा कपड़ा लिया है, इसके ऊपर हम इसको प्रेस से चिपका लेंगे। तो ये मैंने प्रेस से इसके ऊपर चिपका लिया है और जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसकी कटिंग कर दी और यहाँ पे मैंने एक पैर का कपड़ा रखा है, इसको इसके ऊपर मैंने फोल्ड कर दिया। अब इसके ऊपर हम इस पे सिलाई लगाएंगे। तो लीजिए ये रेडी हो गया है। अब इसको हमने अपने प्लाजो की बॉटम के ऊपर अटैच करना है। तो बॉटम की सीधी साइड को ऊपर रखना है, उल्टी साइड को नीचे की तरफ रखना है और ऐसे हमने इसको बीच सेंटर से मिलाते हुए रखना है और यहाँ पे बीच सेंटर में एक सिलाई लगा लेनी है। अब हमने बुकरम के बराबर सिलाई लगा लेनी है। तो लीजिए ये सिलाई लग चुकी है। अब वो अंदर से कपड़े की कटिंग करेंगे। यहाँ पे एक पैर का मार्जिन रखते हुए हम कपड़े की कटिंग करेंगे। यहाँ पे एक छोटा सा कट लगाएंगे, एक दो कट हम साइड में भी लगा लेंगे और अब हम इसको नीचे की तरफ पलट देंगे। ये नीचे की तरफ मैंने पलट दिया है। अब इसके ऊपर हमने कच्ची सिलाई लगा लेनी है और फिर हम इस पे सुई धागे से तुरपाई करेंगे। तो यहाँ पे पाँच नंबर पे मैं ये सिलाई लगा रही हूँ ताकि सिलाई निकालने में आसानी रहे। ये सिलाई हमारी लग चुकी है और अब हम सुई धागे से इस तरह से इसकी तुरपाई करेंगे।
तो बस ऐसे ही हम पूरे पे कर लेते हैं। तो ये हमने पूरे पे तुरपाई कर ली है और जो हमने सिलाई लगाई थी उसको भी मैंने निकाल दिया है। अब हमने इसके ऊपर यहाँ पर डिज़ाइन बनाना है। तो डिज़ाइन बनाने के लिए मैंने फैब्रिक डोरी बना के तैयार की है। अगर आपको ये डोरी बनाना नहीं आता है तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में वीडियो की लिंक दे दूँगी, उस वीडियो को देख के आप ये डोरी बनाना सीख सकते हैं। अब डोरी से हमने इस तरीके से ये डिज़ाइन तैयार करना है। आपको ये वीडियो यहाँ से ध्यान से देखनी है कि मैं डोरी को किस तरह से मोड़ रही हूँ। बस ऐसे ही आपको डोरी मोड़ते हुए इस पे सिलाई लगानी है और आपका डिज़ाइन अपने आप पीछे की तरफ बनता जाएगा। ये देखिए, तो यहाँ पे आपको फिनिशिंग की ज़रूरत है। बहुत ही ध्यान से आपको डोरी को मोड़ना है, ऐसा नहीं है कि आप कहीं से ज़्यादा और कहीं से कम मोड़ दें। आप सेम मोड़ें और आपका जो डिज़ाइन है बहुत ही खूबसूरत बन के तैयार होगा। तो लीजिए, यहाँ पे डोरी वाला डिज़ाइन भी हमने बना लिया है। अब हमने नीचे से इसको रेडी करना है। तो ये मैंने ढाई इंच चौड़ा कपड़ा लिया है और इसकी उल्टी साइड में मैंने कैनवास पेपर चिपका लिया है प्रेस से। दोनों साइड से कपड़े को ऐसे मोड़ना है और फिर हमने बीच सेंटर में से मोड़ना है। इसकी चौड़ाई मैंने तैयार रखी है आधा इंच एक सूत। अब हमने अपने प्लाजो की बॉटम को इसके बीच में ऐसे रखना है और इस पे हमने सिलाई लगा लेनी है। यहाँ पे आपको ध्यान रखना है दोनों साइड की किनारी पे एक साथ में सिलाई लगनी चाहिए। ये देखिए इस तरीके से। तो ये हमारी सिलाई लग चुकी है। अब हमने यहाँ बीच में जो फ्लावर वाला डिज़ाइन है वो रेडी करना है। तो ये मैंने एक राउंड में फैब्रिक लिया है और इसका राउंड मैंने चार इंच का लिया है। अब हमने इसको ऐसे मोड़ना है। ये देखिए, उल्टी साइड को अंदर की तरफ करना है और सीधी साइड को बाहर की तरफ करना है और जहाँ पे हमारा कोना बनता है वहाँ से फिर से मोड़ना है और सुई धागे से इस तरीके से इसको अटैच करते जाना है। ये देखिए, ये देखिए इस तरह से। तो ये इस तरीके से फ्लावर बन जाता है। अब हमने इसको अच्छे से पक्का कर देना है सुई धागे से और इसमें हमने ऊपर की तरफ एक मोती लगाना है। तो यहाँ पे मैं वाइट कलर का मोती ले रही हूँ और अब हमने धागे को नीचे की तरफ पक्का करके काट देना है। तो ये हमारा फ्लावर बनके रेडी हो जाता है। इसी तरीके से मैंने बाकी के फ्लावर भी बना के रेडी कर लिए हैं, ये आप देख सकते हो।
अब हमने इनको बीच में अटैच करना है, तो इस तरह से हमने इनको अटैच करना है। ये देखिए, ध्यान से देखना है कि मैं किस तरीके से अटैच कर रही हूँ। सेम ऐसे ही आपको अटैच करने हैं। ये देखिए, ऐसे मिलाएंगे और यहाँ पे हम फ्लावर को सुई धागे से अटैच कर देंगे। यहाँ पे आपको सुई धागे का ही इस्तेमाल करना है। तो बस ऐसे हमने सुई धागे से छोटे-छोटे टाँके लगा लेने हैं और यहाँ पे अच्छे से इसको पक्का कर लेना है। अब हमने दूसरी साइड से भी इसको सेम इसी तरीके से अटैच करना है। तो ऐसे पकड़ेंगे और यहाँ से भी इसकी जो नोक है यहाँ से हम इसको अटैच करना शुरू करेंगे। दूसरी नोक पर हम इसको पक्का करके धागे को काट लेंगे। तो ये हमारा एक फ्लावर रेडी हो गया है, आप देख सकते हो। अब इसी तरीके से हम बाकी के फ्लावर भी अटैच कर लेंगे। तो देखिए, पहले एक आएगा, फिर दो आएंगे, फिर तीन आएंगे और फिर चार आएंगे। तो ये मैंने इसमें अटैच कर लिए हैं। आप देख सकते हो कितना सुंदर और ब्यूटीफुल हमारा डिज़ाइन बन के रेडी हो गया है। तो फ्रेंड्स, आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा है कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। अगर आपको ये डिज़ाइन थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें। इस वीडियो को बनाने में बहुत मेहनत लगी है, तो प्लीज़ मेरी मेहनत के लिए एक लाइक तो बनता ही है। और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और आपने अभी तक मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो वहाँ पर भी फॉलो कर सकते हैं, दोनों का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे कोई नई वीडियो में नए डिज़ाइन के साथ। Thank you.